हलो एवरिवन स्वागत आप सब कापके अपने चैनल इंग्लिश एजेंडा में आज इस वीडियो में हम देखने वाले हैं हेल्थ प्रोब्लम से रिलेटड इंग्लिश सेंटेंसेज जी हाँ हमें अपनी लाइफ में सर्दी खांसी जुखाम बोड़ी पेंज जैसे कई हैल्थ इस्यूज होते हैं तो चलिए देखते हैं कि इनको इंग्लिश में कैसे बोलेंगे हमारा फ़र्च सेंटेंस है तुम अब कैसा महसूस कर रहे हो? मेरी आँखें दुख रही है और पानी बह रहा है मुझे बुखार लग रहा है उसके पीट में दर्द है मेरे पूरे शरीर में दर्द हो रहा है मेरे शरीर में पानी की कमी हो गई है I am suffering from dehydration dehydration को हम कहते हैं निर्जली करण यानि पानी की कमी होना निर्जली करण से बचने के लिए आपको धेर सारा पानी पीना चाहिए मेरे पैर में मोच आ गई है उसको बहुत चोट लग गई है यानि ज्यादा लगने पे हम बोलते हैं वे सरजरी से पूरी तरह ठेक हो गया है मेरे गले में दर्ध है I have sore throat मेरा जी मिचला रहा है जल्दी ठीक होने के लिए थोड़ा आराम करें मुझे चक्कर आ रहे है I am feeling giddy मुझे हिचकी आ रही है I am getting hiccups मेरे सर में दर्ध है I have a headache मुझे जुकाम है I have a cold मुझे कबज है I have constipation मेरे पेट में गैस हो गई है I have a bloated stomach I have a bloated stomach उसे बदहजमी है He has indigestion He has indigestion वह आज कैसा है How is he today? How is he today? उसका बुखार आज कम है His fever is down today His fever is down today वह गरववती है She is pregnant She is pregnant मेरे जोडो में दर्ध है I have joint span I have joint span मेरी आँखों में जलन हो रही है I have irritation in my eyes I have irritation in my eyes मेरे दांत में दर्ध है I have toothache I have toothache मेरा पेट खराब है I have bad stomach I have bad stomach मेरी पेट हकड गई है My back is stiff My back is stiff मेरा हाथ दर्ध कर रहा है My hand is aching My hand is aching मुझे दस्थ हो रहे है I have loose motion I have loose motion क्या आपको दस्थ हो रहे है Have you got loose motion Have you got loose motion मेरा गला बैठ गया है My voice is horse My voice is horse उसे लू लग गई है He has been suffering from heat stroke He has been suffering from heat stroke मुझे चक्कर आ रहे हैं और घुटन महसूस हो रही है I am feeling dizzy and suffocated I am feeling dizzy and suffocated मेरे दांत में कीडा लग गया है I have a cavity in my tooth I have a cavity in my tooth मेरा सर फटा जा रहा है Normal जब सर में दर्द होते हैं तब हम बोलते हैं headache लेकिन जब सर बहुत तेज दर्द करता है तो ज़्यादा दर्द होने पे हम use करेंगे splitting मेरे मुह में छाले हो गए है I have got blisters in my mouth मदुमक्खी ने मेरा हाथ काट लिया या डंक मार दिया इसको हम कैसे बोलेंगे A honeybee had stung my hand A honeybee had stung my hand उसके पैर में सूजन है He had a swelling on his foot उसके नाक भे रही है He has a runny nose आजकल उसके तबियर ठीक नहीं है He is not well in these days He is not well in these days सेहत के लिए खुशी सबसे अच्छी दवा है Happiness is the best tonic for health Happiness is the best tonic for health तो ये तो थे हमारे health problem related पुछ English sentences I hope आपके लिए useful होंगे तो ऐसे बहुत सारे sentences आपको देखने को मिलेंगे इसके second part में तो ऐसे ही और वीडियोज देखने के लिए चैनल को सस्क्राइब कर लीजेगा चली मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नए टोपिक के साथ तब तक के लिए बाई बाई